तो दोस्तों, Brahmos मिसाइलों को लेके एक और बड़ा खबर आ रहा है और ये खबर है Brahmos ए मतलब एयर लॉन्च Brahmos मिसाइलों को लेके। आप सब लोगों को पता ही है कि एयर लॉन्च Brahmos मिसाइलों को इंडियन एयरफोर्स के Sukhoi 30 MKI एयरक्राफ्टों में लगाया जा रहा है और प्रोजेक्ट के मुताबिक करीबन 40 Sukhoi 30 MKI एयरक्राफ्टों में Brahmos मिसाइलों को लगाने के लिए तब्दीली किया जा रहा है। और अब खबर ये है कि आने वाले दो से तीन साल के अंदर इंडियन एयरफोर्स के ये प्रोजेक्ट संपूर्ण हो जाएगा। मतलब चालीस के चालीस Sukhoi 30 MKI एयरक्राफ्टों में Brahmos मिसाइलों को लगा लिया जाएगा। दोस्तों, Brahmos Missile दुनिया के सबसे ताकतवर मिसाइल है और इसका खासियत यह है कि ये खाली supersonic रफ्तार से ट्रैवल नहीं कर सकता है, बल्कि इसे अलग अलग प्लेटफॉर्म में लगाया जा सकता है। चाहे इन मिसाइलों को आप जमीन में स्थित टैक्टिकल इरेक्टर लॉन्चरों में लगा दे या फिर समुद्र में तैरने वाले जहाज या समुद्र के नीचे तैरने वाले सबमरीनों में लगा दे। इवन ये मिसाइल तो हवा से भी आके दुश्मन के ऊपर प्रहार कर सकता है। और Sukhoi 30 MKI Indian air force के ऐसा गजराज है जिनके पास ऐसे भारी भरकम मिसाइलों को कैरी करने का क्षमता है। और दोस्तों, इसे ही देखते हुए Sukhoi 30 MKI एयरक्राफ्टों को ही Brahmos मिसाइलों को कैरी करने के लिए चुना गया था, जबकि Brahmos और Sukhoi 30 MKI के कॉम्बिनेशन इंडियन एयरफोर्स के लिए सबसे घातक हथियार के रूप में बन के आगे आ रहा है। हाल ही में आप लोग ये भी सुने होंगे कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से बनाया हुआ इन Sukhoi 30 MKI और Brahmos के कॉम्बिनेशन वाले एयरक्राफ्टों को दक्षिण भारत में डिप्लॉय किया गया है, जिनके जिम्मे में इंडियन ओशन के अंदर दुश्मनों के जहाज और दुश्मनों के ठिकाने को काउंटर करना है। जबकि आप लोग कुछ महीने पहले ये भी सुने होंगे कि किस तरीके से Brahmos मिसाइलों को Sukhoi 30 MKI द्वारा कैरी करते हुए कई हजार किलोमीटर दूर तक कैसे हमला किया जाए, उसे लेके भी अभ्यास किया गया था। इस दरमियान Brahmos मिसाइलों को लेके एयरक्राफ्ट ने पंजाब से उड़ान भरा और उसके बाद वेस्ट बंगाल होके बे ऑफ बंगाल के अंदर अपने ठिकानों को ध्वस्त करके टेस्ट को अंजाम दिया था। ऐसे में Brahmos Missile और Sukhoi 30 MKI के ये कॉम्बिनेशन को और मजबूत करने के लिए सभी के सभी एयरक्राफ्ट तैयार हो जाएगा, जिसके बाद इंडियन ओशन के अंदर इंडिया का जो दबदबा है वो और मजबूत होगा। इवन दोस्तों, पिछले साल आप लोग ये भी सुने होंगे कि Brahmos मिसाइलों से लैज इस Sukhoi 30 MKI एयरक्राफ्टों को चाइना के साथ झड़प के दरमियान भी तैनात किया गया था। और अगर देखा जाए तो भारत के बेड़े में इन हथियारों को ही चाइना सबसे अधिक डरता है, क्योंकि ना ही इन हथियारों की बराबरी का कोई हथियार चाइना के पास है और ना ही चाइना इसे रोकने का कोई क्षमता रखता है। और लाजमी है कि चाइना इससे डरे। दोस्तों, देखा जाए तो Brahmos मिसाइलों को लेकर चाइना के डर के पीछे कई सारा कारण है, जिनमें सबसे बड़ा कारण तो यह है कि ये मिसाइल किसी भी प्लेटफॉर्म से लॉन्च हो सकता है और मार्क थ्री मतलब ध्वनि के रफ्तार से तीन गुना रफ्तार में जाके प्रहार कर सकता है। ऐसे में चाइनीज जहाजों को इससे बच पाना लगभग नामुमकिन है। वहीं पे दूसरी तरफ चाइनीज मीडिया रिपोर्टों में यह भी कहा गया है कि भारत के Brahmos मिसाइलों को जहां पे रोकने का क्षमता चाइना के पास नहीं है, तो वहीं पे चाइना के जो एंटीशिप cruise missile है उसे रोकने के लिए भारत ने अपना बंदोबस्त पक्का कर लिया है और इसके तहत भारत के जहाजों में बराक एट जैसे मिसाइलों को लगाया जा रहा है। दूसरी तरफ अगर देखें तो चाइना के एयरक्राफ्ट कैरियरों को भी ध्वस्त करने के लिए Brahmos काफी है। Brahmos Missile के कुछ वर्जन तो ऐसे भी है जो 90 डिग्री स्टीप डाइव में दुश्मन के ऊपर हमला कर सकता है, मतलब ये सीधा ऊपर जाके फिर ऊपर से डायरेक्टली पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ एयरक्राफ्ट कैरियर के डेक को पूरा पूरी छेद कर सकता है और अंदर जाके एक्सप्लोड हो सकता है। इससे एक ही बार में एयरक्राफ्ट कैरियर जहां पे तबाह हो सकता है तो वहीं पे चाइना अगर ये सोच रहा है कि इंडिया के कोस्ट से दूर रह के इंडिया को घेरने का प्रयास किया जाए ताकि BrahMos के रेंज से दूर रह पाए, तो वो सपना भी अब सुखोई 30 MKI ने चूर चूर कर दिया। क्योंकि दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Sukhoi 30MKI कुछ सौ किलोमीटर नहीं बल्कि हजारों किलोमीटर तक जा सकता है और अगर इसे हवा में रिफ्यूल किया जाता है तो ये इंडियन ओशन के किसी भी हिस्से तक जाके मिशनों को अंजाम देने का क्षमता रखता है। ऐसे में अगर चाइना इंडियन ओशन के अंदर कदम बढ़ाएगा तो इन मिसाइलों के वार से चाइना अपने आप को नहीं बचा पाएगा। दूसरी तरफ अगर इंडियन ओशन को छोड़ भी दे और लैंड बाउंड्री को देखे तो BrahMos मिसाइलों को Sukhoi 30MKI द्वारा कैरी करते हुए चाइना के अंदर घुस के कई सौ किलोमीटर दूर में स्थित चाइना के बेसेस के ऊपर भी हमला किया जा सकता है। इवन Brahmos Missile के तेजी और इसके मैन्यूवरेबिलिटी ऐसा है कि ये आसानी से चाइना के एयर डिफेंस सिस्टमों को खाली काउंटर नहीं करेगा बल्कि आवश्यकता पड़ने पे इन दोनों हथियारों के कॉम्बिनेशन चाइना के एयर डिफेंस सिस्टमों को तबाह करने के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है। दोस्तों इवन इसके अलावा ये पाकिस्तान के लिए भी शामत है क्योंकि बालाकोट जैसे एयर स्ट्राइकों को अब अंजाम देने के लिए भारत को बॉर्डर क्रॉस करने का आवश्यकता नहीं पड़ेगा, जबकि दूसरी तरफ स्पाइस 2000 जैसे इजरायली हथियारों के ऊपर भी डिपेंडेंट होना नहीं पड़ेगा। दोस्तों कुल मिला के अगर देखा जाए तो 40 Sukhoi 30MKI में BrahMos मिसाइलों को फिट करने के बाद अब इन एयरक्राफ्टों के बदौलत इंडियन एयरफोर्स की ताकत तो बढ़ेगा ही, साथ में इंडियन एयरफोर्स के इन एयरक्राफ्टों को स्ट्राइक मिशनों को अंजाम देने के लिए समुद्री सरहद से शुरू करके पाकिस्तान से लगे हुए सरहद और चाइना से लगे हुए सरहद में भी इस्तेमाल किया जा सकेगा, जबकि दूसरी तरफ इसके कॉम्बिनेशन भारत के supersonic रफ्तार में हमला करने के रेंज को भी अब कई हजार किलोमीटर बढ़ा देगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।